नमस्ते, मैं हूँ एटना जोसफ, देखते हैं खेल की दुनिया का मुख्य समाचार एशियाई कुष्टी चैंपिनशिप 2013, देश की जोली में डाले 7 पदक, अंतिम पंगाल ने जीता सिल्वर शूटिंग फिर पुराने फॉर्मैट में ISSF नया नियम वापस लिए, तीरंदाजी में भारतिय टीम के नये कोच का एलान और अब देखते हैं समाचार विस्तार से कजाकिस्तान के अस्ताना में हुए एशियाई कुष्टी चैंपिनशिप 2023 के अंग तालिका में तीसरे स्तान पर रहा भारत तखनीकी कारणों से फाइनल में हारी अंतिम पंगाल पर तखनीकी स्रेश्टता से कास्य जीती अंशु मलिक एशियाई कुष्टी चैंपिंशिप 2023 में एक बार फिर हरियान्वियों ने अपना लोहा मनवाया है देश की महिला खिलाडियों ने भारत की जोली में फिर से पदक डाले है अपने दाव पेच के बल पर अंतिम पंगाल ने सिल्वर जीता है जबकि अंशू मलिक 57 किलोग्राम, सोनम मलिक 62 किलोग्राम, मनीशा 65 किलोग्राम, रितिका हुड़ा 22 किलोग्राम, निशा तहिया 68 किलोग्राम ने कासे पदक जीते है अठारा साल की पंगाल ने 53 किलोग्राम के फाइनल में उसकी प्रतिदवन्दी, जापान की 2021 स्विश्व चैंपियन, अकारी फुजी नामी थी जिसने तकनीकी स्टेश चुता के माधियम से अंतिम पंगाल को 10 चूने से हराया पर तकनीकी स्टेश चुता से कासे जीती अंशुमलिक इस चैंपियनशिप में भारत के कुल 7 पदक मिले है साई मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक भारत ने 2 सिलवर और 5 कासे पदक जीते है शूटिंग की सबसे बड़ी संस्ता इंटरनाशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन ने नए नियमो को वापस ले लिया है अब पैरिस ओलिम्पिक 2024 पुराने नियमो के तहट खेला जाएगा इनी नियमो के तहट 2021 में टोक्यो ओलिम्पिक खेला गया था टोक्यो ओलिम्पिक के बाद ISSF ने नियमों में बदलाव किये थे ISSF ने 2020 टोक्यो ओलिम्पिक खेलों के बाद पिस्टल और राइफल निशाने बाजी में विजेता का फैसला करने के लिए फाइनल में अतिरिक चरण की शुरुआत की थी इसमें टॉप तो शूटर्स के बीच मुकाबला होता था ब्रॉंज के लिए अलग मुकाबला होता था बदले हुए नियम आट से पंद्रा माई के बीच आयोजित होने जा रहे पाकू वर्लकप से लागू होंगे भारतिय खेल जगत की तीरंदाजी से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है बैक वॉंग की को रिकर्फ टीम के लिए हेड कोच नियुक्त किया है इटली के दो बार के वर्लकप विजेता सर्जियो पगनी को भी बड़ी जिमेदारी दी गई है भारतिय तीरंदाजी संग आर्चरी असोसेशन ओफ इंडिया ने 2014 पैरिस ओलिम्पिक खेलो से पहले रिकर्फ टीम के लिए ओलिम्पिक स्वर्ण पदक विजेता बैक वॉंग की को मुख्य कोच नियुक्त किया है लंदन ओलिम्पिक में महिलाओ की व्यक्तिगत और टीम वर्गों में अपने देश के दोरे स्वर्ण पदक जीतने वाले दक्षिन कोरियाई के वॉंग की मंगलवार से तुर्की के अंतालिया में सत्र के शुरुवात वर्ल्ड कप चरण एक के साथ भारत के अपने कारेकाल को शुरू करेंगे और अब बारी है स्पोर्ट सिंशोट्स की भारत की शैली सिंग ने फोर्ट इंगिन ग्रांड प्रिक्स में 6.6 मीटर की शांदार छलांग के साथ महिलाओ की लंबी छलांग में स्वर्ण पदक जीती जिससे एस फाय द्वारा निर्धारित एशन गेम्स योगिता प्राप की भारत की ये टॉप्स की मैथलीट ने महिलाओ की लंबी कूद में दूसरा सर्वुस्रेश्पदर्शन करके इतिहास भी रच दिया है भारती ये तिरंदाज जोती सुरेखा वैनम ने मंगलवार को तुर्की के एंटालिया में चल रहे और भी ताजा खेल खबरों के साथ मिलते हैं अगली बार तब दक के लिए अलविदा